क्या चुनाव से पहले ही भाजपा पड़ चुकी है पस्त या फिर साहब डिग चला है आत्मविश्वास? सवाल इसलिए क्योंकि चंद दिनों पहले तक भाजपा न सिर्फ आत्मविश्वास से लबरेज थी बल्कि साहब आगे की योजना बुनने में व्यस्त भी थी। अचानक समीकरणों ने ऐसी करवट ली कि जीत के दावों के बीच संदेह ने दस्तक दे दी। सुनिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का वो बयान जो शब्दों के दायरे में बंधा बहुत कुछ चुगली करता हुआ दिखता है।
अभी तो मैं टेम्परेरी हूं भाई, परमानेंट तब होऊंगा जब ये सरदार जीतेगा। अभी तो मैं टेम्परेरी हूं भाई, परमानेंट तब होऊंगा जब ये सरदार जीतेगा।
ये क्या हुआ साहब, बोल जो सधे थे आज बिखरे से हैं। सुना है भाजपा के आंतरिक सर्वे और संघ सूत्रों से मिल रही सूचनाओं ने शिव बाबू को असहज कर दिया। सिंधिया गुट के प्रवेश के बाद जहां भाजपा के अंदर खाने मचा बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा, तो वहीं मतदाता भी दल बदलू नेताओं की भूमिका को लेकर सशंकित हैं। साफ है कि भाजपा भीतर घात से लेकर बिखरते वोट बैंक को लेकर चिंता में है। शिव बाबू की चिंता भी जायज है क्योंकि दोनों स्थितियों को साध पाना साहब आसान तो कतई नहीं है। हालांकि शिव बाबू का धुआंधार सियासी दौरा जारी है और समीकरण पाले में करने की जुगत भी। खैर उपचुनाव में मध्य प्रदेश की जनता मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को टेम्परेरी से परमानेंट करती है या फिर कहती है गुड बाय, ये सब तो भविष्य के गर्भ में है। लेकिन साहब यह तय मान लीजिएगा कि परिणाम जो हो होंगे जबरदस्त चौंकाने वाले।